प्रेंड्स मैं अर्चना सागत है आपको मेरे चनल में आज हम बनेंगे एक प्यारा सा फोटो फ्रेम तो आए शुरू करते हैं फ्रेम बनाने के लिए मैंने लिए हैं ये वोड़न पिंस प्लास्टिक का बिन नहीं लेना वोड़ वाला ही लेना है एक छोटा सा फोटो सीजर्स एक कोईलेस और ग्लूगन तो सबसे पहले हमने ये जो अपने वोड़न पिंग लिया है इनको यूज़ करते हुए आपस में इस तरीके से फसाते हुए हम एक स्क्वेर बना लेंगे अब इनको स्टिक करने की ज़रूरत नहीं है आप अराम से एक स्क्वेर बना लेजिए एक फ्रेम बनाना है हमको इससे इस तरीके से अब इसको एक ब्यूटिफुल लेस से कवर कर दीजे यहां पर आपको ध्यान रखना है कि सिल्वर या गोल्डन लेस ना लेके आपको यह कैसी लेस यूज़ करें जो वुड के साथ में अच्छी लगे जैसे कोई ब्राउन कलर की लेस या फिर जूट की कोई लेस या फिर मैंने ये थोड़ा जंगल थीम टाइप का लेस लिया है रैड और ग्रीन यूज़ करके आपको इस तरीके की लेस लें जो वुड के साथ में अच्छी लगे तो बस इस तरीके से आप इसको पूरा कवर कर दीजे और कवर करने के बाद में ग्लूगन का यूज़ करके सिक्य अब हमने यहां पे अपना फोटा लिया था उसका साइज मीजर कर लेंगे और यह मुझे थोड़ा बड़ा लग रहे है इसलिए मैं इसको थोड़ा काट शाट कर लूगी और यहां पे इस फोटो को मैं एक बॉर्डर लगा रही हूं जिसके लिए मैंने एक जूट की पतली किसी रसी लिए है और मैं इसके इसका बॉर्डर बना रही हूं या ऑप्शनल है अगर आप चाहें तो यहाला स्टेप स्किप कर सकते हैं मुझे बेसिकली अपने फोटो के हार शेजर यहां पे नहीं दिखाने थे इसलिए मैं यह च्छटा सा बेस यहां पर लगा रही हूं बस इजी लिए आपका कोई भी लेस या कोई भी बॉर्डर यहां पे स्टिक कर लीजे और बस इसको यहां पे लगा दीजे फिट कर दीजे अपने फ्रेम में एक दम उपर की तरफ नहीं मैंने थोड़ा सेंटर में करके इसको फिट किया है जैसे कि आप देख सकते हैं अच इसके लिए मैंने एक पेन और लिया है और इसके बैक में इस तरीके से मैं यहां पर लगा रही हूं अब आप देख सकते हैं आराम से टेबल पर रखा जा सकता है कहीं भी आप इसको रखे और अब भी देखे या आगे कितभ प्यारा लगेगा यह छोटा सा इतना असानी से बन जाने वाला गिफ्ट है नहीं देखे आपको यह वीडियो यह आइडिया पसंद आया होगा अगर हां तो मेरे वीडियो को लाइक करना पिलकुल मत भूलेगा जरूर ट्राइ कीजेगा और शेयर भी कीजेगा थैंक्स पर वाचिंग बाइबाई टेक क्यार